लिंग पुरान करती है माराज जो बच्चा हकलाता हो अर्थाच गोलते बोलते अटक जाता हो या बानी हकला रही है तो शास्त्र कहता है कि बेल का जो फल होता है उस बेल के फल को धीरे से फोड़ कर उपर से चक्कू से उसको पाफ करकर अंदर से पूरे उसका जो गुर्दा है बेल के फल का उसको निकाल लिए और उस बेल के फल का जो गुर्दा है उसको निकाल कर खाली कर लीजिए बेल का माराज सोंबार की सोंबार पाँच सोंबार उसमें पानी भर कर भगवान शंकर को समर्पित करिए एक पात्र शिवलिंग में से जल नीचे गिरे उसके उदर पात्र को लगा लिए समर्पित करकर जल को धेल कर लिया है जो व्यक्ति बाणी से हकला रहा हो उस व्यक्ति को वो जल भगवान शंकर का जो शिव महापुरान का मूल मंत्र है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम उस मंत्र का जाब कराकर दीरे धीरे बुलवाते हैं उस पानियों को पिलाना प्रारम करते हैं केवल सम्बार को ही करना है और सम्बार को ही पिलाना इसके सिवाय नहीं करना है मारत जैसे मंत्र बोलते जाए, श्री शिवाय नमस्त ब्यंद भोलते जाए और धीरे धीरे उसको पानी पिलाते हैं,